नमश्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले ही दोस्वों एक एक शब्द अगर सच ना हो तो फिर कहना एक भी शब्द अगर गलत हो तो फिर कहना जै दोस्वों हम आपको बता दी कि आपकी प्रकार के लगतार प्रकार के ल में पहुत हैंड है लेकिन खल और कम् sneaking अभाने में दोस्थ लिए बहुत ऑन प्रकार की महनत के बहुत हैं इन तो कि लाकार हमें बहुत हैं में पुत्चेंट जाती हैं तो दोसों आज के इस वीडियो को आपढ़ hinault कर भी मिशमत कीज़ेगा तो सुब्हों ऑफपी के लिए ही हम भुती मेहनत के भुधी शमय के बाद आपके लिए इतना महात्मुनीटियोधियो लिक राए हैं इस वीडियो विडियो में हम आपकी जुनकाल की एक एक शब्द शच बताने वाले हैं और दोस्तों इस वीडियो का एक एक शब्द आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्पन होगी अगर आप इन्हें शमय निकालकर किसी जगह बेटकर अंध तक देख लेंगे दोस्तों आप यह बास सुन पाएंगे कि आपकी जुनकाल की प्रिशानिया क्या है किस वज़ेशी प्रिशानिया आती है शब्द दोस्तों आपको एक में हमेशे उपाई बताने वाले हैं जिने करने शे दिरी दिरी आपकी जुनकाल की जो भी प्रिशानिया है वह शमाप्त ह हो जाएंगी जए दोस्तों और इन शर्वी की जानकरिया आपको प्राप्त होगी तो दोस्तों वीडियो को अंध तक दिखेगा उश्र पहले दोस्तों जोई भग्ध वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दे लिखेगा गुरूजी का और माता र दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आखिर कि इस उमर में अपको बताएंगे कि आखिर किश उमर में आपकी किश्मत खुलेगा आपकी किश्मत का ताला आखिर कब खुलेगा आपको शबलता कब मिलेगी दोस्तों अगर लाइफ में श्रंगर्शो तो किश्मत बदलने में वक्त लग जाता है श्रमय लग जाता है जोनमें श्रंगर्श कम करने के लिए आपको क्या करना चाहि ताकि अपनी लाइफ में आप भी कुछ होती है और शक्ति शाली भी राशी होती है आपको बताचे में में आपकी यह किशी लौती राशी है जो कि शबी राशियों में राज करती है और सबसे ज़दा भागिशाली राशी होती है हम यह भी आपको बताना चाहेंगे कि दोस्वों मनुष्य जब जर्म लेता है तो शब की जिन्दगी में दुख आती है यह बात अलग होता है कि किशी को के के दो पहली होते हैं आपकी जुनकाल में भी अधिक शंगर्षे बहुत ही अधिक तकलीपों से आप जूज रहे हैं तो दोसों आप भगवान शुनदेप के कुछ उपाएं को करके अपने जीवन को शफल अवश बना शकते हैं इसलिए दोसों आप शुबह उटकर भगवा आपको लाइफ में जो शंगर्ष आप देख रहे हैं दोस्तों वह धीरे-धीरे कम होता जाएगा और जुनकाल में आपको शुफलता की नई किरन देखेगी दोसों एक पार एशा करके आप जरूर देखेगा इसके अलावा हम आपको बता दे कि भगवान शुनदेप के कु गुटन सी महशुष हो रही है आप खुद को अकेला महशुष कर रहे हैं आप पुराने यादों में खुद को खोच चुके हैं जिन्दिगेशी आप बहुत ज्यादा नाखुष भी होच चुके हैं लेकिन दोस्तों आप विश्वास रखी शब कुछ ठिक हो जाएगा जिन दोसों हम मांते हैं कि आपकी जिंदिगी में कुछ जादा ही गलत हुआ है पर जबT tग गलत का पुश्रमना नहीं करोगे तो दोसों शही का पहचान आपको केश होगी इतनी इसारी प्रशिणियाओं आपको दुक देने के लिए नहीं बलकि दोस्तों आपको शिक देने के के लिए आती है दोसों जो शारी दुख है जो ओसारी परिश्वनियाः जो आपके जुनकाल में आते हैं कि आपको कुछ बनने के लिए कहते हिं झालोस तो कई योग के रिवा यदा वार मन जाते दोसों hela lokरा के कि वा पूरी तरट टूट जाते हैं जैसे मानों जिने का कोई मक्षद ही नहीं है शारी उम्मिद्य ही खत्म हो गई है दोस्व आप शुवी को बता दे क्या आपने कभी शोचा है कि आपके शात एशा क्यों होता है कि दोस्व आप कई बार सब कुछ दाओं पर लगा देते ही और किशी एक इनसान को प्रजिंद्गी मे मज़ा बना लेते हैं और दोस्व तब आपकी जुन खत्रे में आ जाती है कि दोस्व जिस इनसान के लिए आप सब कुछ छोड़ने के लिए तयार रहते हैं वहीं इनसान किशी और चीज के लिए आपको छोड़ कर चला जाता है और दोस्व एशा इसलिए होता है क्योंकि आप उनकी नजरों में उस इंसान की नजरों में अपने इमेज को गिरा रखे हैं और दोस्व जब आप खुद अपने आपको वेलु नहीं करेंगे तो दोस्व दुसरा व्यक्ति केशि आपका वेलु करेगा दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिए कि आपका मन जिस काम में है आपको वही काम करना चाहिए सिर्फ दोस्तों आप वही करें जो आपको दिल कहता है दोस्तों दुनिया क्या कहती है इन बातों पर आप पिल्कुल भी ध्यान ना दे दोस्तों आप शिभी को बता दे कि आपकी जुनकाल में जो आपके अंदर की टैलेंट है उशे अब दुनिया के शामने लेकर आई उशे बाहर निकालने की आप अवश्कोशिश करें मेहनत करें फिर आप देखेंगे कि जो कल आपका शपना था वह हकीकत में शच हो गया है औ नोकरी करते ही और अगर आपका काम पूरा नहीं हो पाता तो दोस्तों इसे में कि छोटा शुपाई अवश्क करें जल दोस्तों जब भी आप काम की शुरुआत करें काम की शुरूआत करने जाएं तो दोस्तों आप उस दिन सुबह अश्णान करने से पहले पानी में एक चुटकी हल्दी डाल दें और अश्णान करें उसके बाद आप हनुमान चलिशा का फाट करें और आप शोयंग देखेंगे कि आप जिस काम के लिए बाहर जा रहे हैं वह काम आपका बन जाएगा इक शिशाद दोस्तों एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप घर्षे बाहर निकलें तो दोस्तों दाया पाउँ घर्षे बाहर रखें और जब भी घर्षे अंदर आएं तो दोस्तों अपने बाएं पैर को अंदर रखें जया दोस्तों इस शिक्या होगा दोस्तों ये उपाई करने के बाद आपको शफलता जरूर मिलेगी और आप जिश काम के लिए जाएंगे वह काम आपका जरूर पुरा होगा जरूर ही बन जाएगा दोसों आप इशुपाय को अजमाईए कई लोग ने दोसों इशुपाय को अजमाया है और हमें कमेंट में लिखा है कि इशुपाय को करने शे हमें काफी ज़्यादा मिला है इसले दोसों आप भी इशुपाय को जरूर करिएगा इसके साती अपने जियोन में थोड़ी शी शावधनिया भी आपको अब रखना चाहिए जो लोग आपके शाथ छोड़ दिये हैं जो लोग आपको पिछलिश में दोखे दे दिये हैं दोसों उन्षे दोबारा रिष्टा अब आपको नहीं बनाना है शाथ दोसों आपको बता दें, दोसों जो लोग आपका पूरा चाहते ही, दोसों आप उन लोगों से रिस्ता तोड़ दीजी, क्यों दोसों अब आपका छोचने का वक्त आ गया है, अब आपको एक्षन लेने का वक्त आ गया है, जे दोसों उन लोगों के शाथ रिस्ता अभ भी तोड़ दीजी जब आपके लिए बहुत यचा रहेगा जो वक्त पर आपका शाथ नहीं देती और आपने उनका हमेशा साथ दिया होता है दोस्तों बुरे वक्त में आप उनके शाथ खड़े रहे हैं लेकिन जब आपकी बारी आती है मुश्किल समय में जब आप उनको य बातों पर गौर करने का भी वक्त आ गया है मुहमे राम बगल में छूरी वाले लोगों शे अब आपको बसना होगा चाहे दोस्तों यह आपके कोई अपना रिष्टेदार हो कितना भी करीबी हो दोस्तों इनसे आपको बिलकुल भी रिष्टार नहीं रखना है जैं दोस्त दोस्तों यह आप एशा करेंगे तो उन्हें भी इस बात की एशास होगी कि यह इसवान हमारे बगैर भी रह शकता है जैं दोस्तों अक्षर लोग के दिल में अगर आप उनसे बातचित करते हैं तो उनके अंदर घमन्ड आ जाता है आप उनसे मिलने की कोशिश करते हैं तो आखिर आपकी राषिवालों की किछमत किछ उमर में खुलती है आखिर आपको शवलता कब मिलती है जिए दोसों लेकिन दोस्तों यह नहीं है कि आप इस सब बातों को जानकर मेहनत करना चुर दे कि आपको शफलता तो अवशी मिलेगा अगर आप मेहनत नहीं करते हैं भाग के भरुशे बेड़ते हैं कि भगवान हमारे घर में कुछ पेशा फैंक दे तो एशा बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्वों आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी करमों की गतेश रबतार शे आपको आगे बढ़ना होगा हर कारे को आपको सोज समझ कर करना होगा और वही काम और दोस्वों वही काम करना होगा जिनमें आपका इंट्रेश होता है जिया दोस्वों जो आप करशकते हैं दुनिया की परवाह ना करें दूस्खों हम आपको फिर दोबारा वहीबात कहते ही कि कशी बात की आप परवा बिलकुल ना करें सिर्फ वही काम करें जो आपको अच्छा लगता है जिशमें आप शपल हो शकते ही और अगर आप एहशा करेंगे तो दूस्खों सभलता आपको जरू मिलेगी दोसों आपको बता दें कि 27, 32 और 27 शाल की उमर में इन राशी वाली लोग को मकान का लाब जरूर मिल जाता है वर दोसों यह लोग बिवा के बाद खुब संपती भी कमाते हैं यह शंपती खरिदी भी लेते हैं बिवा के बाद इनको अधिक शंपती का लाब मिलता है और दोसों यदि आपको एशा लगता है कि आपके जुनकाल में सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है तो दोसों आपको यह शंपती का लाब आपको पराप्त हो जाए जब दोसों आपको हर शनिवार के दिन शर्षों के तेल का दिपक पीपल के पेड़ की नीचे जलाना चाहिए और दोसों आप पीपल के पेड़ की नीचे जब भी शर्षों के तेल का दिपक जलाएं वह श्में अपनी मनुकमनाएं वह श्में जरूर बोलें यस^^ दोसों आपको कमया भी जरूरी मिले गी और इसके बाद दोसों आपको बदाया दे कि इस राशी के जो लोग होते ही आकाश्मिक धनलाब, 19, 22, 28 और 48 वर्ष की उमर में प्राप्त होती है दोस्व ऐसे उमर में आप शिभी को अकाश्मिक धनलाब जरूर ही प्राप्त होते हैं जा दोस्व चाहे या धनलाब आपको किशी महिला की तरफ शिप प्राप्त हो या फिर किशी पूरुष के पक्षिश से आपको प्राप्त हो लेकिन यह आकाश्मिक धनलाब आपको जरूर ही प्राप्त होते हैं दोस्व अगर आपको लगता है कि उमर होने के बाद भी आपको अभी तक अपने जुन में कापी शंकर्ष करना पड़ रहा है आपको तरक्य नहीं मिल रहा है धनलाब नहीं हो पा रहा है आपकी उमर गजर रही है और आपको कुछ हाशल भी नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप लोग हर शुबा भगवान शुर्देप को जल अवाशी अरपीत करें दोस्तों अपने जल में थोड़ी शी मिस्तरी आप अवाशी मिला लें और भगवान शुर्देप को शच्चे दिल से अरपीत करें मन में ही अपनी मनो कामनों को कहें जो आपके अंदर हैं बगवान शुर्देप को या कहते वे जल तड़ा दें दोस्तों आपके जुनकाल में जो भी ग्रह है वह मजबुत होंगे आपके शाथ होने वाली जो भी खर्शे है वह कम करेंगे और इसके शाथ दोस्तों आपको एक उपाय हम बता दें कि अगर आपक आपको बीड़ान ना करें दोस्तों हमेशा 2-4-6 खेले का ही आप दान करें इसे विश्ष लाप की प्राप्ति होती है और दोस्तों धन प्राप्त भी इंश्य होता है इसे शाथ दोस्तों मंगलवार के दिन आप अपनी आखों में काजा लगा शकते हैं इसे दोस्तों आप आपको अपनी नोकरी और वायशा में लाब देखने को मिलेगा नोकरी नहीं मिल रही है तो दोस्तों एशा करने के बाद जल्द ही आपको नोकरी अवश्य प्राप्त होगी अगर नोकरी आपकी पहले से ही चल रही है और उनमें पद्धुनती नहीं मिल रही है तो एशा करने सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद